तो सिक्सक वहां कारे करेंगे उनका विजन भी क्या होना चाहिए आपने चेन की प्रक्रिया देखी होगी इसके पीछे की मंसा क्या जो बियोसी बॉर्ड में रेश्टर्ड सर्मिक हैं उनके बच्चों को हम लोग इन अटल आवास्य विद्यालियों में प्रवेश देंगे करोना कालखंड में जिन बच्चों ने अपने भावक को खोया है उन बच्चों के अई भावक के भाव में उत्तरप्रदेश सरकार ने मुख्यमंतरी बाल सेवा योजना प्रारंब की और उन बच्चों को भी हम प्रात्मिक्ता इसमें प्रवेश के लिए देंगे और यह पहला सत्र प्रारंब होगा इस द्रिष्टि से सिक्षकों को अपनी तैयारी इस जभी विद्यालियों के भव्योत गाटन की अलग से तैयारी होगी लेकिन पहले चरण में वहाँ पर प्रवेश के प्रकरिया पूरी हो जाए इस द्रिष्टि से आउस्चक है और आपने देखा होगा कि जो अटल जी कहा करते थे कि आदमी न बड़ा होता है न छोटा होता है आदमी सिर्फ आदमी होता है और उनकी इन भावनाओं के लूप प्रवेश की प्रकरिया में सब कुछ देखने को मिला है सर्मिक सर्मिक है और राष्ट का निर्माता है अपनी मेहनत से अपने परिश्रम से अपने पसीने से राष्ट के निर्माण में अपना योगदान देता है लेकिन उसकी जिंदगी खाना वदोष जैसी होती है बटकता है आज यहां है कल दूसी जगह चला गया बच्चे भी साथ में घूम रहे हैं ना रहने का ठिकाना है ना बच्चों के पढ़ाने का कोई विवस्ता है और इसलिए पहल की गई है इस सीवीएसी के पैटन पर चलने वाले विद्धारे होंगे जिसमें लॉजिंग पूडिंग सारी विवस्ता होगी चैसे लेके बारवी तक की संपूर्ण सिक्सा का दहित्व सरकार और ब्योसी बोर्ड उठाएगा और ये सत्र प्रारंब होगा यहाँ जो टीम समंधित अठल आवासे विद्ध्याले के प्रधानाचारे के नित्रुत्तों में वहाँ काम करेगी ये उनकी सामर्थे को मापने का भी एक माद्यम होगा याद रखना सुरुवाज जैसे होगी पैड़नाम भी उसके अंत में उसी प्रकार के सामने आते भी दिखाई देंगे इसलिए जोरदार सुरुवाद संसकारवान सुरुवाद एक राश्ट को समर्पित नागरिक निर्मान की एक सुरुवाद यहाँ से निकलावा च्छात्र जब 6 वर्स के बाद बाहर निकलेगा तो समय अपने आपको एक स्वावलंबी नागरिक की रूप में समर्थ नागरिक की रूप में अपनी पैचान बना सके इसके लिए समंधित अटल आवासे विद्या लेके टीम का दहित्व बनता है जो प्रधानाचारे के नित्रत्तों में टीम होगी उस टीम का दहित्व बनेगा कि वह इस कारेक्रम को इसी उरजावान तरीके से आगे वढ़ाने का कारे करे इस कारेक्रम में हमें पहुत सारी नई चीज़ें देनी पड़ेंगे मैं बार-बार कहता हूँ लकीर का फकीर बनने की प्रभृति से हमें उभरना पड़ेगा कुछ नयापन नए तरीके से जो में स्वामलंबन से संब्रिती की और अग्रसर कर सके आज राश्टिय सिक्सा नीती आ चुकी है कि राश्टिय सिक्सा नीती ने बहुत सारे आयाम सिक्सा के छेत्र में खोलने के लिए द्वार खोले हैं सिक्सा भी स्किल्ड डेवलमेंट भी स्पोर्स की एक्टिविटीज भी लेकिन क्या उस कैंपस में हम एक ऐसा माहूल दे सकते हैं कि सिक्सक से लेकर के विद्यार्थी तक गुरुकुल की आदर से विवस्ता के इन रूप उस पूरे कैंपस का दाहितों अपने हाथों में लेकर के उसके पूरे कारिक्रम के संचालन को भी अपने स्वताइस्पूर्त भाव के साथ करते विदिखाई दे यह आटल आवाज से विद्याले की पैचान बननी चाहिए है हमारी समस्या क्या समस्या यह हो जाती है और व्यक्ति एक दोस्य के उपर निर्वर होना चाहता है मैं देखता हूँ बहुत सारी जगे सरकार संस्थान खड़ा करती है चात्रवाज की स्विधा देती है सब कुछ देती है लेकिन पानी की टोंटी से पानी निकल रहा है गिर रहा है जो लोग उसका भोग करते हैं वो इतना अपनी दाहित तो नहीं समझ बाते है कि पानी का उप्योग तो हम कर रहे हैं टोंटी को थोड़ा बंद कर ले सरकार स्विधा दे रहे है इसलए मान लिया जाता है कि ये स्विधा फिरीकी हो गई लावारी सो गई ओसको अनाथ हुना दिया जाता है जबके उसने सुविधा को अभोग करने वालोंका दाहित तो बनता है कि हम इसका उडू gözपो नहोंने दे इसका सत्यूओ करें अगर पानी जिर रहा है तो भूश को बंद करने टोंटी खराब हो गए तो इतनी सामर्थे विक्सित करें कि प्लंबर जब तक आता है तब तक हम प्लंबरिंग का काम भी सीख करके उसकारिय को स्वेम उसको ठीक करवा लें कि यह आत्म निर्भरता की पहली सीड़ी को प्राप्त करने की सामें प्रियास हम लोग देखते हैं भावन पे अच्छा खासा भावन बना है आप देखिए अटल आवस्टे विद्यालियों के वावन हाई क्लास भावन बने है बारा से पंद्रा एकड़ छेतर फल में पहला हुआ है स्किल्ड डिब्लमेंट के सेंटर भी हैं स्पोर्स की बी एक्टिविटीज हैं मैदान भी हैं छातरावास भी हैं बालक के लिए अलग बालिकाओं के लग लेकिन देख भाल भावन की सापसफाई मरमत कहीं कोई बात होती है टूट फूट होती है किनी काणों से बहुत एक चीज है कोई भी चीज टूट फूट हो सकते हैं लेकिन उसकी तद्काल मरमत की विवस्था होना हमें स्वेंबी सामर्थे विक्सित करने चाहिए कि अगर कोई ऐसी चीज है तो हम उसकी थोड़ा बहुत हम भी स्यूग कर सकते हैं कि भावन सरकार बना देती है विवस्तावी देती है जमीन में तो पेड नहीं उकते लेकिन भावन के ओपर बड़े बड़े पेड़ू गे रहते हैं और पीपल है कर बर्गत भी ओर जाता है और फिर वह भावन जर-जर हो जाता है फिर एक समय के बाद 15 साल 20 साल के बाद वह बिभाग फिर से पाविद्ण कर देन सहा हमारा भावन जर-जर हो चुका है खंडर हो चुका है कि मैं कहता हुं यार देखो तुम लोग नहीं जब सुरवात कियो कि तब खंडर नहीं ता तब अच्छा-कासा भवन दिया था और में तु और समझता था कि तुमें पहले खंडर होना चाहिए था इस भवन को नहींं खंडर होना चाहिए था लेकिन तो आज भी सरकार पर बोझा बने वे हो समाच पर बोजा बने वे हो और भवन को खंडर कर दे ओ sambhriddy की तरफ वह समाच अक्रसर होगा जो स्ववलंबी होगा आत्म निर्फर होगा अगर भवन पेड़ जमा है उसको खाड़ कर फेंक देना हमारा दाहित्व बनता है क्योंकि हमने वहाँ पहना है हमारी आजीविका वहाँ से चल लई है हमारी राष्ट की नियों को मझबूती प्रदान करने का दाहित्व उस संस्ता के उपर है और दाहित्व उस कारिक को आगे बढ़ा रहा है और उस कारिक्रम को हमें उसी रूप में आगे बढ़ाना होगा यह विवस्ता साथ-साथ अनुसासन को हर हाल में मेंटेन करना अनुसासन हिंता के लिए कहीं कोई जगे नहीं होनी चाहिए किसी भी अस्तर परे प्रिंस्पल हो सिख्सक हो सिख्षन उत्तर करमचारी हो चात्रों का हो चात्राओं का हो इस स्थाइस पूर्थ भाव के साथ संस्थाइं चलती भी दिखाई देनी चाहिए इस प्रकार का एक इस्तिती वहां पैदा करने की आउसकता है अगर आप करेंगे तो आप अच्छा कर पाएंगे लोगों के सामने को धर्ण परस्तूत कर पाएंगे जो सरकार ने क्वालिटी तै की है मेस की वह स्विप्धावां मिले जो सरकार ने एक विवस्ता बनाई है पथन पाथन की वह वहां लागू हो वर्ष भर का सेक्सी कलेंडर सत्र प्रारम होने के पहले ही जारी हो जाना चाहिए वर्स भर में कहां कहां कब कब क्या करेकरम होने हैं और फिर यह भी तै होना चाहिए कि समय समय पर अटल आवास्य विद्यालियों की आपसी प्रत्योकताओं को कभी डिवेट की प्रत्योकता हो सकती है कभी खेल कूत की प्रत्योकता हो सकती है कभी निवंद लेखन की प्रत्योकता हो सकती है कभी जन्न नौले से समधित प्रत्योकताओं का आविजन आपस में करना चाहिए अलग अलग प्रकार की चीजों के गतिविदियों का केंदर भी इसके साथ बंतावा दिखाई देता है देना चाहिए ये सब चीजें जब एक साथ चलेंगी तो आप कुछ नयापन दे पाएंगे देश और समाज के अंदर गटित होना लिए गटनाओं की चैनकरी रखना देश के अंदर क्या हो रहा है समाज के अंदर क्या कुछ गटित हो रहा है सासन की योजनाएं किस रूप में क्रियानिवित हो रही है इन सब की भी चैनकरी रखना लैबरेरी के प्रती बच्चों को आगरे ही बनाना उसको ब्यभारिक बनाने का प्रयास होना यह सभी चीजें अगर आपके साथ अपिक साथ लेकर के चलेंगे इसके बहुत बेहतर प्रणा माएंगे और इसलिए यह सभी दाहित्व शिक्षकों का हो नियमित मौर्निंग एसंबली हो प्रार्थना सभा में सब बच्चे आए एक साथ खड़े हो वहाँ पर भारत की प्रंप्रा के बारे में बताईए आवास्य कैमपस होगा तो आवास्य कैमपस में यह भी बिवस्ता आपको दे ने कोई भी हमारे धार्मिक और आत्यात्मिक आयुजन उससे पहले प्रधाना चार यह या कोई एक सिक्सक पांस से दस मिनिट का अपना एक भाषन तैयार करके ब्यावहारी चीजे बच्चों को बताएं 15 अगस्त के दिन आयुजन क्यों होता है अगर आप बच्चों को बत औरा किया आप अगले दीन के आप में सबकोन से भागी बनाई यह कि ऐसका कारिक्रम अचानक नहीं होगा रियरशल होनां चाहिए ा यह स," सूमानी क्लास के उपरान एक घंटे का समय निकाल करते एक टीम सांस्कृतिक कारिक्रम के लिए एक भासन प्रतियोक्ता के लिए एक पेंटिंग की प्रतियोक्ता के लिए एक निवंद लेखन के लिए एक खेलकूत की प्रतियोक्ता के लिए अलग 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 अक्टिविटीज के लिए अलग अलग टीम को प्रसिक्षन की कारवाई के साथ जोड़ना और फिर उसको और इसको साप्ताइक कारिकरम का हिस्सा बनना चाहिए नियमित्रों से बनाए जाना चाहिए कि दिपावली आई दिपावली के आउसर पर विद्याले में सामने पठन-पाथन बंदोगा लेकिन दिपावली की पूर संध्या पर एक दिन बच्चों को मौनिक असेंबली में ही प्रिंसिपल के मात्यम से या किसी योग के सिक्षक के मात्यम से वहां से दिपावली के महित्व की बारे में लोगों बच्चों को बताया जाए दिपावली क्यों है पर्व का मतलब एकांकी पन थोड़े है पर्व का मतलब सामुक ताका दर्सन है दिपावली का मतलब हम सब मिल करके अपनी खुश्यों को एक साथ वहां पर बांटे हैं एक साथ मिल करके उस आयोजन के साथ सामिल हो अठलावास्य विद्याले जैसा दोसा प्रावसर कहा इसमें मिल सकता है और उन कारिकर्मों को इसके साथ जोड़ना ह경 यह प्राव्च मिन याut उसके बारे में भी नपकराना बच्चों को शीमार्ग पर चलने के लिए प्रेरीत करना दुस्परविटी और दुराचारी कितना भी महान क्यों नो हो कितना भी वह प्यक्ति महानता बनने का ढोंग क्यों न कर रहा हो लेकिन वह कभी सफल नहीं होता जीवन में अंत्यता उसको विफल होना ही पड़ता है हर परवरतिवार इस परकार की प्रिणा देते हैं 26 जनवरी आएगी क्या महत्व इसका गणतंतर दिवस का महत्व क्या है अगर हम एक दिन पहले बच्चों को इसके बारे में बता करके और फिर मुख्य आयुचन में इसमें बच्चों से ही भाषण करवाएं रियर्सल करवाएं उस दिन उनका संभाषण हो अईभावकों को भी आमन्तित करिए समाज से जड़ेवे समरांत नागरिकों को भी इसके साथ जोड़िए आप देखेंगे एक नयापन आपके कारिकरम की बारे में आपके बारे में समाज की दहना बदलेगे और यह पहले चरण में हम 18 अस्थानों पर बिद्याले का सुभारम भी इस सत्र में करने जा रहे हैं अगले चरण में इसका विस्तार भी होगा बेसिक शिक्षा परिस्थ भी जो बचेवे 57 जनपद हैं इन जनपदों में इसी तर्च पर एक एक विद्याले खोलने जा रहा है और उन विद्यालियों में सामान्य बच्चों को भी हम प्रवेश करेके एक इंटिग्रेटेड केंद्र बनाएंगे 6 से 12 तक के एक कैमपस को उसके साथ जोड़ने की कारवाई को आगे बढ़ाने जा रहे हैं एक नए तरीके से लोगों की सोच को आगे बढ़ाना और उस नहीं सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए या महती जिम्मेदारी इस टीम के उपर होगी जो टीम आज यहां पर बैटी है अटल आवासे विद्याले की दिस्से आपका प्रसिक्षण अच्छे डंग से हो सिक्सकों के चैन की प्रकरिया रही हो पूरी पारदर्सी तरीके से इस चैन की प्रकरिया को आगे बढ़ाये गया जो अच्छा हो सकता था वो करने का प्रियास हुआ लेकिन इसमें और भी अच्छा हो सकता है चातर चात्राओं के सेलेक्शन की प्रकरिया अच्छे डंग से आगे बढ़ाई गई इसको और भी अच्छा करने का प्रियास होना चाहिए जिससे हम लोग इस प्रकरियाक में इमानदारी के साथ-साथ इसको प्रभावी टंग से आगे बढ़ा सके और जिस मंसा से प्रधानमंत्री मोधी जी की भावनाओं के इन रूप राज्य सरकार अठलावास्य विद्याले का संचालन कर रही है उस मंसा के इन रूप हम पेरणाम दे पाएंगे इस विश्वास के साथ अठलावास्य विद्याले के इस गुरु वारता कारेक्रम के उसर पर मैं इस पूरी अभ्यान के प्रती अपनी सुबकामनाई देता हूँ और विश्वास ब्यक्त करता हूँ कि शिक्साग जब यहां पे पूरी टेनिंग के कारेकरम को संपन करके अपने अपने विद्यालियों में जाएंगे विद्यालियों में जाकर के छात्रों की उपस्तिती को सुनिश्चित करना पाठे करम विद्याले की विवस्ता को सही करना कहां पे क्या कमी हो गई है यह समय आपके पास होगा यह ब्रसात का समय है और आपका दाहित्व बनेगा आपका विद्याले का जो परिशर है जो उसमा का प्रवेश है यह आध्यात्मिक वातावन से परिपूर्ण हो इसके लिए अलग-अलग वैराइटी के ब्रेक्षों का च पुस्वदार जो पौदे होंगे जो अलग-अलग सीजन में पुस्व देते हैं अलग-अलग रंग बिरंगी पुस्व देते हैं उनकी खुस्वदू से आपका कैमपस चम केगा आप देखेंगे का द्यात्मिक वात्रण स्वाता इस्पूरत भाव के साथ होताव दिखाई कि जब चाहिं सडकों के किनारे च्यादार बेकुछ लगा सकते हैं अलग-अलग स्थानों पर खाली जिए प्रयाथ आप बारा से पंद्रा एकड़ का प्रियाप तो कैमपस से बना हुद लिगता है कि बारा से पंद्रा एकड़ इंटर कॉलेजेंग दिन पर दूरलब है 6-8 के किसी भी त्याले में इस प्रकार का कैमपस मिलना और इतना अच्छा इंफ्रास्क्लक्चर मिलना दुरलब है उस दुरलब से दुरलब तम अभियान के साथ आपको भी जुड़ना है कुछ नयापन दिखना चाहिए सचता प्लास्टिक फ्री आपका कैमपस हो दुम्बरपान से मुक्त हो किसी प्रकार के नसा से मुक्त हो पान गुड़का खेनी अगर कोई सिक्सा कोई करमचारी पहले से खाता है अपने इस बुरी संगत विक्रिति को कैमपस के बार ही तिलांजली दे करके फिर हम कैमपस में परणाम करते हुए आगे बढ़े और कैमपस के अंदर इस प्रकार की किसी भी गलत चीच को नहीं आने देना है जो किसी प्रकार के नसा को, किसी प्रकार के धुम्रपान को, किसी भी प्रकार की खेनी या इस प्रकार की विक्रिति को कि खेनी खा करके कैंसर इंतजार कर रहा है कि या विक्रत चेहरा होता है पूरा सड़ चुका होता है यह बताने क्का सकता है कैंपस में अच्छा सा वातारण तयार करना गुड़कुल जैसी परंप्रा की शुर्वात है भारत की प्राचीन गुड़कुल की परंप्रा जिसने भारत को शिक्सा के छेतर में ही नहीं संब्रती के छेतर में भी विश्व गुरु बनाया था और उसकी आधार छिला रखने का कार्य यह अटाल आवाज से विद्याले करने जा रहे हैं इसके पीछे प्रधान मंत्री जी की पेंड़ा है सर्दे अटल जी का नाम है और पंडित दिन द्यालुपाद्या जी का संकल्प है इन सब को अगर हम आगे वढ़ा पाएंगे तो आने वाली वर्तमान और भावी पीड़ी का बहुत बड़ा कल्यान हो पाएगा और शिक्सा सब्सक्राइब करूंगा यह सभी अठल आवस्य विद्यालियों में मैं स्वेंबी भर्मन करने जा रहा हूं सब जगे आऊंगा मैं सभी अठारक एठारक केंपस में हमारा परियास होगा कि आदेनिये प्रधान मंत्री जी इनका उध घाटन करें उनकी जो भी ब्रस्तार मे कोई गंदगी सड़क पे नहीं दिखाई देगी छात्रावास में कहीं गंदगी नहीं पाथ्रूम साप सुत्रे होने चाहिए कीचन साप सुत्रे होने चाहिए बेतरतीप कपड़े जहां तहां टंगे नहीं होने चाहिए इस प्रकार के एक विवस्ता का कारे हम वहां पर द छात्रों के प्रति अपनी सुपकामनाई देता हूं और विश्वास ब्यक्तर करतना हूं कि आप भारत की सिक्सा की नियों का काम राश्टी सिक्सा नीती को आगे वढ़ाने में कर पाएंगे आप सब की प्रति मेरी सुपकामनाई धन्यवाद जैएंगे